Hello friend, welcome to the channel solution. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Radiation मेथड ऑफ Sterilization के कुछ रेस्पेक्टिव एडवांटेज और देयर लिमिटेशन, या इसे डिसएडवांटेज भी कह लीजिए। इसके पहले वाले वीडियो में हमने बात किया था कि Radiation के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं जिनको फॉलो करके हम sterilization कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के पहले पार्ट में हम बात करेंगे respective advantage of radiation method. सबसे पहला जो क्राइटेरिया है, यानी कि क्या हमको उससे मिलता है बेनिफिट, वो है, और उसके अंदर होता क्या है वो उसका सिंपल सा एक्सप्लेनेशन है। पहला जो आपका एडवांटेज हुआ है terminal processing. What does it mean? Terminal processing कहने का मतलब है कि आपका जो भी प्रोडक्ट जिस भी फाइनल स्टेज में है, ताकि वहां से वो डिस्पैच हो सके या वो यूज करने से पहले जिस कंडीशन में होता है उसी कंडीशन में हम उसको स्टरलाइज कर सकते हैं। यानी कि अगर वो किसी बॉक्स में है तो हम बॉक्स के बॉक्स में उसको स्टरलाइज कर सकते हैं। ऐसा क्यों और ऐसा कैसे पॉसिबल है? देखिए, due to the penetration depth of ionization radiation. इसका क्या मतलब हुआ, हमारा जो आयोनाइजेशन Radiation है उनकी पेनिट्रेशन पावर ज़्यादा होती है, जैसा डिस्कस किया था पिछले वीडियो में। तो उनके इसी पेनिट्रेशन डेप्थ या पावर की वजह से ये प्रोडक्ट आपके स्टरलाइज हो जाते हैं, क्योंकि उनके थ्रू जो बाहर का कार्टून है उनके थ्रू होता हुआ हमारा Radiation उसके अंदर तक भी पहुंचता है। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपका प्रोडक्ट सील्ड है, फाइनल पैकेजिंग के रूप में है, वो आपका Radiation उसके अंदर जा सकता है और अंदर जाने के बाद जो भी ऑब्जेक्ट होंगे उनको वहां पे डीकंटामिनेट कर सकता है। तो ये एक बड़ा एडवांटेज है। दूसरा है कोल्ड मेथड। हमने इसके पहले जो sterilization का मेथड देखा था उसको अगर हम बाइफर्केट करना चाहेंगे तो बेसिकली आपका हीट मेथड महत्वपूर्ण था। इस हीट मेथड के अंदर हमने देखा था कि आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं। हीट के अंदर भी अगर आप बात करें तो हॉट एयर ओवन जो कि एक ड्राई हीट का एग्जाम्पल था, और दूसरा था ऑटोक्लेव जो कि एक मॉइस्ट हीट का एग्जाम्पल था। दोनों के साथ एक दिक्कत ये थी कि इसमें हम ऐसे ऑब्जेक्ट को स्टरलाइज नहीं कर सकते थे जो कि हीट के प्रेजेंस में डिटोरिएट हो जाए, यानी कि जो हीट को सह ना पाए, हीट के प्रेजेंस में वो अपना नेचर खो देगा, चाहे फिजिकल प्रॉपर्टी हो चाहे केमिकल प्रॉपर्टी हो। सो ऐसे केस में हम तो किसी भी तरीके से हीट को यूज़ नहीं कर सकते। फिर हमको यूज़ करना पड़ेगा कोई ऐसा मेथड जिसमें हीट इन्वॉल्व ना हो। बचे कौन से? आपके केमिकल बचा और आपका फिल्ट्रेशन बचा। फिल्ट्रेशन तो लिक्विड के लिए पॉसिबल हो भी जाएगा, लेकिन सॉलिड के लिए कैसे करेंगे? और केमिकल के साथ कुछ डिसएडवांटेज ये होता है कि वो कहीं इंटरेक्ट ना कर लें। तो फिर हमारे पास ऑप्शन बचता है Radiation मेथड का। तो देखिए, temperature increasing during the treatment are minimal. जब हम बात करते हैं इस Radiation ट्रीटमेंट की तो टेम्परेचर बहुत कम होता है, वैसे तो जनरली होता नहीं अलग टाइप में, फिर भी अगर जनरेट होता है तो बहुत कम जनरेट करते हैं। इसके कारण से हमारा जो Radiation sterilization मेथड है उसमें हीट के लिए कोई दिक्कत नहीं होती है। और ये जो आपका मेथड है वो एफिशिएंट होता है both ambient temperature and sub zero temperature के लिए, और it is very much compatible with the temperature sensitive material जैसा कि फार्मास्यूटिकल्स एंड बायोलॉजिकल सैंपल्स होते हैं। तो अगर आपको जरूरत पड़ती है ऐसे मेथड ऑफ sterilization की जहां पे टेम्परेचर आपके प्रोडक्ट को डिस्ट्रॉय कर सकता है, तो फिर आपका एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है radiation मेथड ऑफ sterilization. दूसरा देखिए केमिकल इंडिपेंडेंस। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है? इंडिपेंडेंसी ऑन केमिकल। अगर हम केमिकल यूज करते हैं तो उधर पहले मैंने कहा ना कोल्ड के अगर आप ऑप्शन की बात करोगे तो केमिकल आ जाएगा, लेकिन अगर हम केमिकल मेथड को फॉलो करते हुए किसी भी ऑब्जेक्ट को स्टरलाइज करते हैं वहाँ पे चांस बचता है कि कुछ केमिकल रह जाए, यानी कि ट्रेसेस अमाउंट ऑफ जो केमिकल है वो रह सकता है और उसके कारण से इंटरेक्ट भी हो सकते हैं। सो इस मेथड में केमिकल की कोई जरूरत नहीं है, that is independency of chemical. No volatile और टॉक्सिक केमिकल्स आर नीडेड, इसकी जरूरत किसी भी तरीके से केमिकल की नहीं है। इन केस ऑफ एक्सरे और E beam irradiation no end product required disposal are generated during the procedure. ऐसा कोई प्रोडक्ट डिस्क्राइब, अ, प्रोडक्ट नहीं बनता इसके sterilization के फलस्वरूप जिसको हमको बाद में डिस्पोज करने की जरूरत पड़ेगी। So this is completely free from chemicals. Next है नो रेसिड्यू। अगर हम इस radiation मेथड को फॉलो करते हैं तो at the last of the sterilization process हमारे पास किसी भी तरह का रेसिड्यू नहीं बचेगा। एग्जाम्पल अगर आप देखना चाहेंगे तो आप जब कभी भी किसी भी दुकान में पहुंच रहे हैं आज के सिचुएशन में, तो फिर वो आपके यूटेंसिल्स को स्टरलाइज करते हैं। जैसे मेरा ही एक्सपीरियंस देख लीजिए, मैं अपने घड़ियों को रिपेयर करने गया था तो वहाँ पे वो रिपेयर करने से पहले उनको एक UV चैम्बर में रखते हैं कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए, उसके बाद उसको हैंडल करते हैं, तो वहाँ पे कोई रेसिड्यू नहीं बचेगा आपका, क्योंकि जैसा था बिल्कुल वैसा ही किल आउट हो जाएगा। So this is very important. Radiation method leaves no residue on sterilized product. इसके बाद अगला है फ्लेक्सिबिलिटी, यानी कि आप इसे अपनी नीड के अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर सकते हैं, नीड के अकॉर्डिंगली यूज कर सकते हैं। Radiation can sterilize product of any phase. Basically अगर हम बात करते हैं आपके प्रोडक्ट की तो तीन मेनली फेज होते हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। बीच में सेमी सॉलिड को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। सो सॉलिड के लिए हम तो स्पेसिफिक टाइप का मेथड यूज कर सकते हैं, जैसे ड्राई हीट और वेट हीट। लिक्विड के लिए हम ड्राई हीट नहीं यूज कर सकते। वैसे ही ऐसे कई सारे केसेस होंगे जहां पे हम लिमिटेड ऑप्शंस को चूज कर सकते हैं, बट इसकी फ्लेक्सिबिलिटी है radiation की। इसमें आपका प्रोडक्ट किसी भी फेज में हो, चाहे वो गैस के फेज में हो, चाहे वो लिक्विड में हो, चाहे वो सॉलिड मटेरियल क्यों ना हो, आप इसको यूज कर सकते हैं। Product with variable density, size और thickness can also be used. Density भी अगर किसी प्रोडक्ट की बहुत ज़्यादा डेंस है या फिर डेंस नहीं है, साइज छोटा है, साइज बड़ा है, थिकनेस पतली है, मोटी है, या फिर होमोजेनस है या हेट्रोजीनस है, सेम टाइप का अलग अलग टाइप का है, किसी भी तरीके का क्यों ना हो, मिक्स क्यों ना हो, सॉलिड लिक्विड गैस, आप इस sterilization मेथड यानी कि radiation मेथड को आप यूज कर सकते हैं।
Furthermore, sterilization can be conducted at any temperature and any pressure. देखिए, आपको जब जरूरत पड़ेगी उसके हिसाब से आप इनको भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे फिर हमको कोई स्पेसिफिक टेम्परेचर प्रेशर की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे Radiation आपके उस ऑब्जेक्ट के अंदर घुस करके उनकी न्यूक्लिक एसिड के डिफरेंट कंपोनेंट को रप्चर कर रहा है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो पॉइंट हमारा एडवांटेज में है वो है आपका टाइम एफिशिएंसी। आज के डेट में जो सबसे ज़्यादा कीमती है वह है आपका समय। अगर कोई एक ऐसा प्रोसेस है जो आपके ऑब्जेक्ट को स्टरलाइज करने में काफ़ी सारा समय लेता है, तो इस समय तक आप और कुछ नहीं कर सकते, आपको वेट करना पड़ेगा। जैसा ऑटोक्लेव में हमारा होल्डिंग टाइम था, वैसे अगर आप किसी भी तरीके से अपने समय की यूटिलाइजेशन को कर सकते हैं, उस ड्यूरेशन को कम कर सकते हैं with equal advantage, with equal result, तो वो बहुत ही अच्छा होगा। और Radiation मेथड बहुत ही टाइम एफिशिएंसी प्रोड्यूस करता है। E beam sterilization can be completed within seconds to minute. जैसे मैंने कहा कि हमारा जो ऑब्जेक्ट था, घड़ियां थी, वो पाँच मिनट में स्टरलाइज हो गया, पाँच मिनट में डिसइंफेक्ट हो गया और उसको फिर वो हैंडल करने लग गए। इसी को अगर हम किसी और मेथड से करते हैं तो maybe it will take time, chemical method will will take time, और वो तो पॉसिबल नहीं था आपके ड्राई के साथ, नहीं मॉइस्ट के साथ। अगला है आपका स्टेरिलिटी एश्योरेंस लेवल। सबसे जरूरी चीज़ क्या है कि आप sterilization कर रहे हो, क्यों कर रहे हैं? ताकि आपका जो ऑब्जेक्ट है वो कंप्लीटली स्टेरिलाइज्ड हो सके। और अगर आप ऐसा मेथड फॉलो कर रहे हैं जो आपका समय तो बचा रहा है लेकिन आप एश्योर नहीं हैं कि क्या मेरा प्रोडक्ट स्टेरिलाइज हुआ है, तो फिर आपके करने का कोई मतलब नहीं बचता। इस केस में यानी कि Radiation मेथड ऑफ sterilization में आपकी जो स्टेरिलिटी है उसका जो एश्योरेंस लेवल है वो भी अच्छा खासा होता है। Radiation treatment can yield a high sterility assurance level, S A L, that means sterility assurance level of ten to the power minus six और much better than this, ensuring that less than one out of a million microorganisms survive during the process of sterilization. यानी कि जस्ट फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोट किया गया है कि अगर हमारे पास मिलियन माइक्रोऑर्गेनिज्म है तो उस मिलियन माइक्रोऑर्गेनिज्म में सारे के सारे माइक्रोऑर्गेनिज्म किल हो जाएंगे, अगर बच सकता है तो केवल एक। हालांकि यहाँ पे मैं एक चीज और क्लियर करना चाहूंगा कि इससे आपके स्टेरिलिटी में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसकी जो एफिकेसी है वो बहुत अच्छा है। नेक्स्ट है ईजी टू हैंडल। ये एक ऐसा मेथड है जहां पे आपको कुछ खास करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपके ऑब्जेक्ट को एक स्पेसिफिक चैम्बर में रखना है, स्विच ऑन करना है आपके मशीन को, that's it. Only a single variable, the exposure, dose, time must be monitor, making radiation sterilization simple and easy to control. जैसा मैंने कहा कि मेरे पास एक चैम्बर होगा, जस्ट फॉर एग्जांपल ये एक चैम्बर है, इस चैम्बर में आपके ऑब्जेक्ट को रख दिया गया है। जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट हो, इसको आपको स्टरलाइज करना है, इसको आपने रख दिया, इसका कोई कैप होगा, ढक्कन होगा, इसको आपने बंद किया, मशीन को स्विच ऑन कंडीशन में लेके आ गए, बस ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी और विद इन फाइव मिनट आपका जो ऑब्जेक्ट है वो स्टरलाइज हो जाएगा और इसे आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही सिंपल और ईजी टू यूज मेथड है।
अब दुनिया में कोई एक ऐसी चीज़ बनी है क्या जिसके पूरे के पूरे एडवांटेज हों और लिमिटेशन या डिसएडवांटेज ना हो? तो आपके रिस्पेक्ट में या मेरे रिस्पेक्ट में वेरिएशन तो आ ही सकता है। सो चलिए देख लेते हैं कुछ लिमिटेशन या कुछ disadvantage of this radiation method. सबसे पहला है इंस्ट्रूमेंटेशन। जो मैंने आपको अभी बताया वो कॉमन पीपल के यूज करने के पर्पज से है। लेबोरेटरी ग्रेड की बात करेंगे या सोफिस्टिकेटेड इंडस्ट्रियल लेवल के बारे में बात करेंगे तो वहाँ पे आपको बड़े-बड़े लेवल के लिए इंस्ट्रूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। तो उस बड़े लेवल तक पहुँचने के लिए आपको कैपिटल लगाना पड़ेगा, दैट मीन्स पैसे लगाने पड़ेंगे। सो वहाँ पे आपका जो कैपिटल कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा। जैसे अगर आप किसी पैरेंटल प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं, किसी वैक्सीन प्रोडक्शन यूनिट के बारे में बात करते हैं, तो वो कोई छोटा मोटा यूनिट तो होगा नहीं, वो एक बड़े लार्ज लेवल पे होगा। तो उसके लिए कैपिटल कॉस्ट थोड़ा सा as compare to different method of sterilization available इससे ज़्यादा जा सकता है। And specialised facilities are often needed. उसके लिए हमको स्पेसिफिक फैसिलिटीज की रखनी पड़ेगी, बहुत सारा सोफिस्टिकेटेड इंस्ट्रूमेंट प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से रखना पड़ेगा। Gamma radiation require a nuclear reactor. अगर आप gamma radiation यूज करना चाहते हैं तो फिर न्यूक्लियर रिएक्टर की जरूरत पड़ेगी। E beam, X rays, radiation are generated using electron beam accelerator. तो इससे थोड़े से उस पर्सन के भी थोड़े से डैमेज होने के चांसेस बनते हैं। Coming to the next disadvantage और limitation, that is radioactive material. जब हम बात करते हैं किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट की जिसका नेचर रेडियो एक्टिव हो सकता है, so when gamma radiation is used as an ionization source, radiation sterilization requires handling and disposal of radioactive material. जब कभी भी आप एक्सरे रूम में घूम, घुसते हैं जस्ट फॉर एग्जांपल, तो वहाँ पे साफ-साफ आपको वार्निंग या कॉशन दिया रहता है। सो जब वहाँ पे एक्सरे आपके डैमेज कॉज कर सकते हैं, हमारे जितने भी एक्सरे इमेजिंग टेक्निक हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो आपके, अ, सीटी स्कैन वगैरह है, एमआरआई वगैरह है, तो वो भी डैमेज कर सकते हैं। तो जब हाई लेवल पे हम रेडियो एक्टिव मटेरियल को यूज़ कर रहे हैं इस केस में, तो वो थोड़े से डैमेज कर सकते हैं। But we should note that at commonly used radiation level, irradiation with gamma rays does not induce radioactivity in the treated sample itself. तो ये एक थोड़ा सा लिमिटेशन है कि इससे रेडियो एक्टिव मटेरियल रिलीज हो सकते हैं और वो आपके उस प्रेजेंस को जो अभी यहाँ पे हैंडलिंग करने के लिए अवेलेबल होगा उसको उसकी बॉडी के फिजियोलॉजिकल फंक्शन को कुछ दिक्कतें कॉज कर सकते हैं। बाकी मैक्सिमम देखिए इसके एडवांटेज ही हैं, पहले स्लाइड में भी हमने इसके पूरा एडवांटेज देखे हैं। सो वी कैन से कि radiation मेथड ऑफ sterilization एक अच्छा मेथड है हमारे पास, ताकि हम ऐसे ऑब्जेक्ट को भी स्टरलाइज कर सकें जो हीट सेंसिटिव होते हैं। So friend, that's all for the day. Thank you so much for watching this video. नमस्कार and please do take care of yourself. Thank you.